So welcome back to our YouTube channel. और आज के वीडियो में मैं आपको पावर शेयरिंग बताने वाला हूँ class 10 का सिविक्स का चैप्टर 1। तो आज से यहाँ स्टार्ट होने वाला है, तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना। और अगर आप यूपीएससी बीपीएससी की तैयारी कर रहे हो तो कांत स्टडी सर्कल को भी सब्सक्राइब कर लेना। चलते हैं। सो, थोड़ा सा मैं जूम आउट कर दे रहा हूँ, हो गया, ठीक है। System of political arrangement in which power is shared, power is shared among various organs of the government, comma, between various levels of government and also between the various social groups and pressure groups. यानी पावर शेयरिंग क्या है? देखो, पावर शेयरिंग है एक तरह का पॉलिटिकल अरेंजमेंट जहाँ पर पावर डिवाइड किया जाता है बहुत सारे वेरियस लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट, जैसे कि central government, state government, local government, community government, या फिर वेरियस सोशल ग्रुप्स में भी बांटे जाते हैं, जैसे कि यहाँ पर भी बहुत सारे सोशल ग्रुप्स हैं, ठीक है। उसके अलावा प्रेशर ग्रुप्स, जैसे कि हमारे यहाँ ले लो आरएसएस, बजरंग दल, ये सब प्रेशर ग्रुप हैं, या फिर करनी सेना। इस तरह के अगर पावर के अरेंजमेंट को, बंटवारा को ही पावर शेयरिंग कहते हैं, ताकि एक देश अच्छे से चल सके। In this chapter we will understand it by taking two different examples. One is Belgium, other is Sri Lanka. तो पूरे चैप्टर में दो देशों को एग्जाम्पल में मानकर समझाया गया है। पहला है बेल्जियम, दूसरा है श्रीलंका। तो आओ बेल्जियम से शुरुआत करते हैं। लिखता है बेल्जियम के बारे में, it is a small country in Europe. सबसे पहले तो ये कहाँ है? यूरोप में है और काफ़ी छोटा कंट्री है। सेकेंड पॉइंट पर आते हैं, its area is smaller than Haryana. सोचो, इसका जो एरिया है हमारे हरियाणा राज्य से भी छोटा है, मतलब हरियाणा जो हमारा एक स्टेट है उससे छोटा यहाँ एक देश है। इट शेयर इट्स बाउंड्री यानी border with France, Netherland, Germany और लक्समबर्ग। यानी ये इन चार देशों के साथ अपना बॉर्डर शेयर करता है, फ्रांस, नीदरलैंड, जर्मनी और लक्समबर्ग। नेक्स्ट में आते हैं, its population is little more than 1 crore. इसका जो पॉपुलेशन है 1 करोड़ से थोड़ा ज़्यादा है। About the half population of Haryana, Haryana के पॉपुलेशन का आधा। हरियाणा में 2 करोड़ है, और वही बिहार से अगर कंपेयर करता भाई तब तो ये महज हाफ क्या, हमको लग रहा है कि 8% ही रहता, क्योंकि बिहार की आबादी ही 12 करोड़ के आसपास है।
चलो नेक्स्ट में आते हैं। Its ethnic composition is very very complex. यानी एथनिक मतलब समझते हो, मतलब कि जो इनकी जो बनावट है, मतलब भाषा के आधार पर इन लोग का, ठीक है, ये पूरा कॉम्पोजिशन अलग है। जैसे कि हिंदी बोलने वाले एक हिंदी एथनिक है, सिंध बोलने वाले सिंधी एक एथनिक है। तो समझ में आ रहा है। तो इनके यहाँ भी बहुत सारे भाषा बोलने वाले लोग थे अलग अलग, तो इनका कॉम्पोजिशन थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स था। देखो कैसे, 59% जो लोग थे वो फ्लेमिश रीजन में रहते थे और वो डच लैंग्वेज बोला करते थे। देखो पूरा देश दो हिस्सों में बटा हुआ था, फ्लेमिश रीजन एक को, एक पार्ट को फ्लेमिश रीजन कहते थे, एक पार्ट को वॉलोनिया रीजन कहते थे। तो फ्लेमिश रीजन में जो रहते थे लोग वो डच लैंग्वेज बोलना ज़्यादा बोलते थे ज़्यादा। वहीं जो 40% थे वो रहते थे वालोनिया रीजन में, जो कि फ्रेंच बोला करते थे, ठीक है। और रिमेनिंग 1% जर्मन थे। और ये इनका कोई रीजन नहीं था, ये सब जगह बटे, मतलब इधर उधर बटे हुए थे। अब बात आती है जब कैपिटल की। अब देखो ओवरऑल जो था डच लैंग्वेज बोलने वालों की आबादी ज़्यादा थी, क्योंकि 59% यानी मेजोरिटी में थे। लेकिन जैसे ही बात आती थी कैपिटल ब्रुसेल्स की, तो वहाँ पर समीकरण बदल जाता था। वहाँ पर फ्रेंच 80% हो जाते थे और डच 20%, यानी डच जो पूरे देश में मेजोरिटी में है वो अपने ही राज्य में माइनॉरिटी में है। इसको इंडिया वाले एग्जाम्पल से समझोगे, मतलब पूरे देश में हिंदू तो ज़्यादा हैं, लेकिन जब बात दिल्ली की आएगी तो वहाँ मुसलमान ज़्यादा हो जा रहे हैं, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं। The mino minority French speaking community was relatively rich and powerful. देखो फ्रेंच स्पीकिंग की आबादी तो 40% ही थी, लेकिन फिर भी ये लोग वेल्दी थे, मतलब अमीर थे, बहुत धन दौलत था इनके पास और पावरफुल भी थे। अब बात करते हैं भाई, इतना जब कॉम्प्लेक्स था तो कैसे एडजस्टमेंट किया गया, एकोमोडेट कैसे किया गया। तो आओ बेल्जियम का एकोमोडेशन देखते हैं। सबसे पहले लिखता है Constitution prescribe that the number of Dutch and French speaking ministers shall be equal in the central government. No, no single community can make decision unilaterally. मतलब ये कि जितने भी सेंट्रल गवर्नमेंट में जो जितने रिप्रेजेंटेटिव्स फ्रेंच के थे उतने ही डच के भी थे। तो इस तरह से क्या होता था कि कोई अकेले चाहे कि अगर केवल फ्रेंच को प्रमोट करना चाहे, कोई डच को प्रमोट करना चाहे, ऐसा नहीं हो सकता है। यूनिलेटरली आप अकेले कोई डिसीजन नहीं ले सकते हो, क्योंकि दोनों का संख्या बराबर था, मेजोरिटी मिलेगी ही नहीं। सेकेंड आते हैं, many powers of the central government have been given to the state government. Central government का बहुत सारा पावर स्टेट गवर्नमेंट को भी दिया गया था, यानी स्टेट गवर्नमेंट यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट का सबॉर्डिनेट नहीं था, उसका हिस्सा नहीं था, उसके नेतृत्व में नहीं चलता था, या अपना भी कुछ डिसीजन ले सकता है। जैसे इंडियन के भी स्टेट्स डिसीजन ले सकते हैं खुद के, वो concurrent list, state list, union list पढ़े हो ना।
अब आगे देखते हैं। Brussels has a separate government in which both the community have equal representation. यानी इनका जो कैपिटल था, उन, उस कैपिटल का भी एक अलग से गवर्नमेंट था। जैसे हमारे दिल्ली का कैपिटल तो है, दिल्ली का एक अलग से गवर्नमेंट भी है, जहाँ पर फ़िलहाल केजरीवाल जी हैं, ठीक है। तो यहाँ ब्रुसेल्स का भी अलग से गवर्नमेंट थी और वहाँ भी इक्वल रिप्रेजेंटेशन था। आगे बढ़ते हैं। Apart from central state government there is a third kind of government. और इन दो गवर्नमेंट, सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट को छोड़ दो तो एक तीसरा भी गवर्नमेंट था जिसको कम्युनिटी गवर्नमेंट कहते हैं, ठीक है। The community government is elected by the people. Community government अलग-अलग, अ, भाषा वालों का अलग-अलग कम्युनिटी गवर्नमेंट था, फ्रेंच वाले का अपना अलग, ठीक है। तो और वो क्या करता था कम्युनिटी गवर्नमेंट, वो कल्चरल इशू पर देखता था, फोकस करता था कि वो अपने कल्चर को प्रमोट करते थे या फिर कोई दूसरा उनके कल्चर में इंटरफेयर ना करे, ये सब उनका देखना होता था। कैसे हम लोग के यहाँ, आर एस एस ने ये सब का उठा रखा है जिम्मा, ठीक है। वही बजरंग दल वाले तो खैर यार हम जैसे लवर्स के लिए तो बेकार ही है। खैर <laughs> तो ये था आज का टॉपिक। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में इसका सेकंड पार्ट के साथ, जहाँ पर हम लोग श्रीलंका का भी केस पढ़ेंगे और कैसे उन्होंने एडजस्ट किया ये भी पढ़ेंगे। तो मिलते हैं नए वीडियो में बहुत जल्द, तब तक के लिए बाय बाय।